एक बहुत ही फेमस इंडियन पोएटिस हैं Eunice de Souza. उन्होंने एक पोएम लिखी है औरतों को एडवाइस करने के लिए, एडवाइस टू वुमेन। बड़ी कमाल की पोएम है, लड़कियां ज़रूर सुने। वो लड़कियों को कहती है कि बिल्लियां पालो, कीप कैट्स, बिल्लियां रखो अपने पास में। If you want to learn to cope with the otherness of lovers, अगर तुम्हारे लवर्स या बॉयफ्रेंड तुम पर ध्यान नहीं देते हैं तो बिल्लियां पालो। अगर इस चीज़ से डील करने का तरीका तुम्हें सीखना है तो बिल्लियां पालो। यहाँ पे कारण क्या है बिल्लियां पालने का? कि बिल्लियों के अंदर एक खास बात होती है, बिल्लियां जो होती है ना वो इतना जल्दी लोगों पे ध्यान नहीं देती। बिल्लियों को मनाने के लिए बहुत जतन करने पड़ते हैं, बहुत नखरे होते हैं भाई बिल्लियों के। तो अगर लड़कियों को ये खासियत आ जाए तो उनके बॉयफ्रेंड ऐसा नहीं करेंगे कि उन पे ध्यान ना दें। तो बिल्लियां पालो, बिल्लियों से सीखो। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और बोलती है पोएटिस कि otherness is not always neglect. यहाँ पे गौर से सुनना दोस्तों, ये जो अदरनेस है इसका मतलब ये है कि अगर आपका बॉयफ्रेंड आप पे ध्यान नहीं दे रहा तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको नेग्लेक्ट कर रहा है। ध्यान देना क्या बोला इन्होंने कि अगर आपका बॉयफ्रेंड आप पे ध्यान नहीं दे रहा तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमेशा वो आपको नेग्लेक्ट कर रहा है। इस चीज़ का भी ध्यान रखना। अगर आप ऐसे मौके पर उससे झगड़ा या लड़ाई करेंगे, अगर वो काम कर रहा है, वो आप पे ध्यान नहीं दे रहा, तो आपके बीच में दूरियां बढ़ जाएंगी। तो इस बात को भी समझो। Cats return to their litter trays when they need to. जब बिल्लियों को भूख लगती है तो वो अपने कूड़े कचरे के पास में वापस लौट जाती है। वैसे ही लवर्स भी करते हैं। जब उन्हें अपनी बिलवड की ज़रूरत होगी तो वो उसके पास लौट कर आएंगे ही, फिर चाहे कितना भी वो कूड़ा कचरा समझे अपने बिलवड को, लेकिन लौट के आते हैं। इसलिए आप इंस्टेंट रिएक्शन देना बंद कीजिए और आप वेट करिए। आपको बिल्लियों से सीखने को मिलेगा कि बिल्लियां कितना पेशेंस रखती है। आप वेट करिए उसके वापस आने का। Don't cuss out of the window at their enemies. अपने दुश्मनों पर खिड़कियों पर खड़ा होकर चिल्लाओ मत, मतलब भला बुरा मत कहो, क्योंकि बिल्लियां ऐसा नहीं करती कभी भी। बिल्लियों को इतना जल्दी किसी भी बात से फर्क नहीं पड़ता। The stare of perpetual surprise in those great green eyes will teach you to die alone. यहाँ पर पोएटिस बोलती हैं कि बिल्लियों की जो ग्रीन आईज हैं वो कितनी खतरनाक होती है ना, वो कैसे घूर के देखती है, ऐसे लगता है जैसे हमें डरा रही हो। वो हमें क्या सिखाती है कि अकेले मरना सीखो, किसी पे डिपेंड मत रहो। और यहीं पर ये छोटी सी पोएम खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।